आज मैं विस्तार से बताने जा रहा हूं कि प्रत्येक ग्रह पर कितने चंद्रमा हैं और क्यों। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सौर मंडल में विभिन्न ग्रहों, बौने ग्रहों के एक सौ चौरानवे से अधिक चंद्रमा हैं। बुध और शुक्र ग्रह का कोई चंद्रमा नहीं है और न ही बौने ग्रह सेरेस का कोई चंद्रमा है। प्रत्येक ग्रह के चंद्रमाओं की संख्या और उनके नाम नीचे जानें। मंगल के चंद्रमा दो। मंगल के दो चंद्रमा हैं जिन्हें फोबोस और डेमोस कहा जाता है। इनकी खोज 1877 में खगोलशास्त्री आसफ हॉल ने की थी, जिन्होंने इनका नाम लैटिन शब्दों डर और घबराहट के आधार पर रखा था। ऐसा माना जाता है कि इन चंद्रमाओं को क्षुद्रग्रहों पर कब्जा कर लिया गया है और ये सौर मंडल के सबसे छोटे प्राकृतिक उपग्रहों में से हैं। बृहस्पति अपनी कक्षा में कम से कम उनासी चंद्रमाओं के साथ घूम रहा है, जो किसी भी ग्रह के चारों ओर प्राकृतिक उपग्रहों की दूसरी सबसे बड़ी संख्या है। बृहस्पति के चार सबसे बड़े चंद्रमा गेनीमेड, कैलिस्टो, आयो और यूरोपा को गैलीलियन moons के रूप में जाना जाता है, जिनका नाम उनके खोजकर्ता गैलीलियो गैलीली के नाम पर रखा गया है। इन्हें लगभग उसी समय खगोलशास्त्री साइमन मारियस ने भी देखा था। शनि के पास कम से कम बयासी चंद्रमा हैं जो इसकी परिक्रमा करते हैं। उनमें से कुछ वलय प्रणाली के अंदर हैं जो छल्लों को आकार देने में मदद करते हैं। इनमें एक किलोमीटर से भी कम व्यास वाले बहुत छोटे संसार से लेकर टाइटन जैसे गोलाकार चंद्रमा तक शामिल हैं। उनकी आकृतियां अनियमित दुनिया से लेकर दीर्घवृत्ताकार और लगभग पूरी तरह गोल तक होती हैं। शनि का पहला चंद्रमा टाइटन 1655 में क्रिस्टियान ह्यूजेंस द्वारा देखा गया था। दूसरा चंद्रमा 1671 तक नहीं मिला था जब जियोवानी डोमेनिको कैसिनी ने इपेटस की खोज की थी। शनि के दो चंद्रमा जानूस और एपिमिथियस हर चार साल में अपनी कक्षाएं बदल लेते हैं। ऐसा माना जाता है कि यूरेनस के चारों ओर 27 कक्षाएं हैं। पांच सबसे बड़े हैं पक, मिरांडा, एरियल, उम्ब्रियल, टाइटेनिया और ओबेरॉन। अंतरतम चंद्रमा पतले छल्लों वाली विशेषताओं के समान हैं। पांच सबसे बड़े चंद्रमा गोल हैं और उनमें से चार किसी प्रकार की आंतरिक गतिविधि दिखाते हैं जो उनकी सतहों को आकार देती है। 1781 में यूरेनस की खोज करने वाले विलियम हर्शेल ने 1787 में सबसे बड़े दो चंद्रमाओं टाइटेनिया और ओबेरॉन को भी देखा।
नेपच्यून के कम से कम चौदह चंद्रमा हैं। इनमें से सबसे बड़े ट्राइटन की खोज 1846 में नेपच्यून की खोज के एक दिन बाद विलियम लासेल ने की थी। इसके 100 साल से भी अधिक समय बाद दूसरा चंद्रमा पाया गया था। नेपच्यून के सबसे दूर के चंद्रमा को नेसो कहा जाता है और यह इतनी दूर परिक्रमा करता है कि ग्रह के चारों ओर एक चक्कर लगाने में 26 साल लगते हैं। हाइड्रा, निक्स, स्टाइक्स और केरबरोस प्लूटो के छोटे चंद्रमा हैं। वे कैरन से परे स्थित हैं। निक्स और हाइड्रा की खोज 15 मई 2005 को हबल स्पेस टेलीस्कोप का उपयोग करके की गई थी। उनकी क्रमशः 48,700 और 64,800 किलोमीटर पर लगभग गोलाकार कक्षाएं हैं। केरबरोस की खोज 2011 में की गई थी और स्टाइक्स की खोज 2012 में, दोनों हबल स्पेस टेलीस्कोप द्वारा की गई थी। ये चारों चंद्रमा अपनी धुरी पर अव्यवस्थित रूप से घूमते हैं। इन चंद्रमाओं का निर्माण संभवतः एक विशाल टकराव के दौरान हुआ था, जिसने इन छोटे संसारों को प्लूटो और चारों के चारों ओर कक्षा में बिखेर दिया था। पृथ्वी का एक ही चंद्रमा है। चंद्रमा को कभी-कभी लूना भी कहा जाता है। यह चंद्रमा लगभग सात ज्ञात ग्रह थे। मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, इसलिए कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और मेरा समर्थन करते रहो। धन्यवाद। नए वीडियो और शॉर्ट्स के साथ जल्द ही मिलते हैं।